Hey guys and welcome back to my channel SMT Stock Market Trends. दोस्तों कंप्लीटली वन बाय वन सारी चीज़ों की बात करेंगे, मार्केट का एनालिसिस देखेंगे, फिंच की जो आज रेटिंग आई है इंडिया के लिए रिवाइज रेटिंग आई है उसके बारे में बात करूंगा और उससे क्या सेंसेक्स और जो निफ्टी है उसके ऊपर क्या इंपैक्ट अपन को आने वाले दिनों में देखने को मिलेगा इसके बारे में बात करूंगा। उसके बाद में जो अपना इंपॉर्टेंट है vodafone idea के बारे में जो अपडेट आ रहा है एससी से उसके बारे में कंप्लीट बात करेंगे। उसके बाद में अपन लास्ट में अपन देखेंगे कि जो इंडो चाइना के अंदर जो वार की सिचुएशन बन रही है उससे क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है सेंसेक्स के ऊपर। तो कंप्लीटली सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो के अंदर अपन बात करेंगे। तो शुरू करते हैं अपन सबसे पहले टुडेज मार्केट एनालिसिस। दोस्तों मार्केट के एनालिसिस की बात करूं तो सबसे पहले मैं आना चाहूँगा सेंसेक्स पे। सेंसेक्स ने आज 700 पॉइंट का अप बनाया है और ओ की अभी जो पिछले दिनों की बात करूं तो पिछले दिनों में ये 10-15 दिन के अंदर आपको जून फर्स्ट जून से ही आपको आज के दिन अच्छा खासा यहाँ पे रैली देखने को मिलेगी। अगर आप कंपेयर करो तो आज के दिन एक अच्छी रैली आज सेंसेक्स ने दिखाई है और ये रैली दोस्तों मुझे नहीं लगता ये परमानेंट रैली है, क्योंकि जो अभी फिंच की भी नेगेटिव जो न्यूज आई है और उसके बाद में मार्केट भी इतना पॉजिटिव नहीं है और कोविड के केस रेगुलरली बढ़ते जा रहे हैं। उसके बाद में भी जो रैली आई है उसकी मेन वजह बताता हूँ। आज जो रैली आई, सबसे पहले जो रैली की स्टार्टिंग हुई वो हुई जो एनबीएफसी है, मुथूट फाइनेंस की बात कर लो चाहे आप मणप्पुरम की बात कर लो, ये स्टॉक आज सुबह देखोगे तो आप ये काफ़ी हाई पे खुले और उसके बाद में इसने आज इन्होंने कंटिन्यूसली अपनी ग्रोथ दिखाई। मुथूट फाइनेंस की ग्रोथ का रीजन था कि जो इसके क्वार्टर फोर के जो रेवेन्यू दिखाया है, जो ग्रोथ दिखाई है इसने, वो काफ़ी आउटस्टैंडिंग है और अच्छी खासी ग्रोथ होने की वजह से इस स्टॉक के अंदर आज 16% का यहाँ पे इसने अप बनाया। जो कि मुथूट फाइनेंस स्टॉक की बात करूं तो इसके लिए बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है, क्योंकि पिछले दिनों पे यही स्टॉक 476 तक लो पे चला गया था और उस स्टॉक ने क्या शानदार यहाँ पे रिकवरी दिखाई है, जो कि काबिले तारीफ है इस स्टॉक के लिए। इसलिए ये स्टॉक आज मेरे पूरे दिन रेड पे रहा। और इनसे जो रैली स्टार्ट हुई थी दोस्तों सेंसेक्स के अंदर, इनसे जो रैली स्टार्ट हुई थी उसके बाद में टेलीकॉम के लिए भी कोई बुरी खबर नहीं आई सुप्रीम कोर्ट से, क्योंकि लोगों ने बहुत सारी नेगेटिविटी फैला रखी थी। सुप्रीम कोर्ट आज इसकी वजह से एक कंपनी बंद हो सकती है, ये सारी चीज़ें इस टाइप की न्यूज़ फैला रखी थी। तो उसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने उनको जुलाई के थर्ड वीक तक का टाइम दे दिया है, कंपनियों को फिर से एक्सटेंड कर दिया है। जो उनको जो जवाब देना था कि कैसे आप मनी को जो आने वाले 20 ईयर में कैसे सबमिट करोगे और क्या सिक्योरिटी दोगे, तो उसके लिए जो टाइम उन्होंने फिर से मांगा था आइडिया, आइडिया वोडाफोन ने, तो वो भी ग्रांट कर दिया है। तो इसकी वजह से भी फिर से इसके अंदर रैली देखने को मिली। और तीसरी दोस्तों रैली थी कि उसके बाद में जो बैंकिंग के स्टॉक थे उन्होंने इस ट्रेंड को फॉलो किया और आप देखोगे कि बैंकिंग के स्टॉक ने भी अच्छा खासा आज रिटर्न दिया है। तो बैंक निफ्टी के अंदर भी तेजी देखने को मिली और जिसको फॉलो करते करते जो सेंसेक्स है वो आज बिना किसी मेन रीजन के आज इस मुकाम पे पहुँच पाया। उसके बाद में रिलायंस के अंदर भी आज अच्छी खासी तेजी दिखी और रिलायंस जो एक खुद में एक बहुत बड़ी कंपनी है, तो रिलायंस और बजाज फाइनेंस ने दो ने ही अकेले ने ही आज जो शेयर मार्केट है इसको एकदम पुल अप कर दिया, एकदम ऊपर ले जाके छोड़ दिया, क्योंकि उनका जो मार्केट कैप है वो बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से इतना उनका थोड़ा सा भी मूव होता है तो पूरे मार्केट पे उसका इम्पेक्ट पड़ता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अपन आज के टॉप गेनर की। टॉप गेनर के अंदर है बजाज फिनसर्व जो है वो सबसे ज़्यादा है 7.75 परसेंट का इसने अच्छा खासा रिटर्न दिया है और अच्छी क्वांटिटी के अंदर इसके अंदर ट्रेड हुआ है। और आज मैं बात करूँ सबसे ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर जिस कंपनी के अंदर ट्रेड हुआ है वो है बजाज फाइनेंस के अंदर। और बजाज फाइनेंस ने भी आज 5.42 का परसेंट का अच्छा खासा यहाँ पे रिटर्न दिया है। आप देखो कि बजाज फाइनेंस ने पिछले दो दिन से भी ग्रीन के अंदर दिखा रहा था और आज फिर से अच्छा खासा रिटर्न दिया है। तो बजाज फाइनेंस भी अभी पिछले तीन दिन से अपन बात करें आज को इंक्लूड करके तो अच्छा खासा रिटर्न देती हुई दिख रही है। कोल इंडिया की मैं बात करूँगा तो कोल इंडिया ने आज इसलिए अच्छा खासा रिटर्न दिया था क्योंकि जो जो कोल माइनिंग है उनका ऑक्शन की आज जो प्रोसेस है उसके लिए पीएम ने इंडिकेशन दे दिए थे और पीएम ने जो डायरेक्ट आपने भाषण भी देखा होगा उसके अंदर डायरेक्ट इंडिकेशन दे दिए थे। तो जो कोल कोल इंडिया पिछले फाइव डे से रेड के अंदर दिख रही थी उसके अंदर आज फिर से आज फिर एकदम बाउंस बैक आया और इसने 6.30 परसेंट का रिटर्न दिया, अच्छा खासा रिटर्न दिया। और उसकी मेन वजह थी दोस्तों जो कोल माइनिंग है वो प्राइवेट फर्म के लिए स्टार्ट कर दी गई है। उसके बाद मैं बात करूँगा मैं टॉप लूजर की, तो उसके अंदर आज किसी ने कंपनीज ने ज़्यादा कोई लूज नहीं किया है। ओएनजीसी यहाँ पे टॉप में दिखा रही है 0.71 परसेंट, जो कि नॉर्मल ट्रेडिंग के अंदर लिए इतना ज़्यादा कम इतना होता रहता है ट्रेडिंग के अंदर, ये कोई ज़्यादा इसके अंदर फाल नहीं है। और उसके बाद में आज सारी जो भी आप देखोगे मार्केट की मैक्सिमम कंपनियाँ बुलिश ही दिखाई दी। उसके बाद में बात करते हैं सबसे इम्पोर्टेंट जो अपन नेक्स्ट जो टॉपिक है उसकी बात करूँगा दोस्तों, वो है फिंच की रेटिंग आ गई है। फिंच की रेटिंग है वो इंडिया के लिए रिवाइज रेटिंग आ गई है, उसकी मैं बात करूँगा। और वो सबसे पहले बता दूँ कि जो फिंच रेटिंग नाम की कंपनी है उसका हेडक्वार्टर यूनाइटेड स्टेट न्यूयॉर्क के अंदर है और ये जो one of the three best जो रेटिंग कंपनी है उसके अंदर आती है। बेस्ट और बिग जो रेटिंग कंपनी है उनके अंदर आती है। तो एक तो फिंच रेटिंग, एक मूडी है और एक स्टैंडर्ड एंड पुअर्स है। तो ये तीन है, इनके अंदर ये आती है। और इनके जो एनालिसिस होते हैं, इनके जो ये जो एनालिसिस करके बताती है, जो जीडीपी ग्रोथ बताती है किसी कंट्री की और जो सारे फैक्टर्स के बारे में बात करती है, वो लगभग लगभग एक्यूरेट बैठते हैं, क्योंकि ये ये फर्म्स है, ये बहुत पुराने टाइम से काम कर रही है और सारे कंट्री के डेटा के ऊपर एनालिसिस करके वो तभी ये अपनी रिपोर्ट छापते हैं। तो अभी जो इन्होंने रिपोर्ट दी है उसके अंदर फिंच ने बोला है कि Fitch revise India's rating a third view which is different yet again. तो इसके अंदर जो इन्होंने वापस से जो रिवाइज व्यू दिया है अपना, उसके अंदर बोला है कि due to lockdown and its effect और जो कोविड नाइन्टीन है उसकी जो ग्रोथ हो रही है अभी इंडिया के अंदर, कोविड नाइन्टीन एकदम आप देखोगे तो पिछले 10-15 दिन से इतना शार्पली बढ़ रहा है और आगे आप देखोगे गर्मी भी कम होती जा रही है क्योंकि बारिश का मौसम आ रहा है, मानसून आ रहा है, तो इसकी वजह से प्रिडिक्ट किया जा रहा है कि जो ये केसेस हैं ये आगे और ज़्यादा बढ़ सकते हैं और जिसकी वजह से जो अभी जो ग्रोथ है वो माइनस फाइव परसेंट दोस्तों माइनस फाइव परसेंट रह सकती है इस साल, जो कि बहुत ही नेगेटिव है। और मार्केट आज इतना ऊपर जा रहा है और जो यहाँ पे रेटिंग एजेंसियाँ जो रेटिंग बता रही है, जो एक्चुअल फिगर बता रही है वो बहुत ही लो है, तो ये मिसमैच हो रहा है। और इंडिया का जो मार्केट है, आप देखोगे इंडिया का मार्केट बहुत बड़ी गलती कर रहा है डाउ जोन्स को फॉलो करके। डाउ जोन्स जो इंटरनेशनल अमेरिकन मार्केट है उसको फॉलो करके ये बहुत बड़ी गलती कर रहा है। उसके पीछे का रीजन दोस्तों साफ है, देखो वहाँ पे है चुनाव और चुनाव की वजह से वहाँ पे जो प्रेसिडेंट है वो ये दिखाना चाहता है कि हमने इतने बड़े पेंडेमिक में भी अपनी इकोनॉमी को डाउन नहीं होने दिया। तो वो इसके अंदर जो वहाँ की फेड है, जो फेडरल रिजर्व है वहाँ की, फेडरल रिजर्व से बहुत ज़्यादा जो पैसा है, जो लिक्विडिटी है वो पंप कर रहा है, बहुत ज़्यादा वहाँ के मार्केट के अंदर पैसा पंप कर रहा है, जो लिक्विडिटी है पंप कर रहा है, जिसकी वजह से इतनी नेगेटिव चीज़ें होने के बाद भी वहाँ का मार्केट नीचे नहीं आ पा रहा है। आप देखोगे वहाँ दंगे तक हो रहे हैं, उसके बाद में भी उस मार्केट को वो सस्टेन करा रहा है। इवन वो 52 वीक हाई पे चला गया नेस्डेक। आप सोच के देखो इतनी बड़े पेंडेमिक में भी वहाँ पे हाई पे चला गया है। उसका मेन रीजन ये है कि जो फेड है वो भयंकर तरीके से लिक्विडिटी वहाँ पे फेंक रही है और उसको ही अपना इंडियन मार्केट फॉलो करके एक बहुत बड़ी गलती कर रहा है, क्योंकि आगे आने वाले टाइम में जब एक ही एक ही नेगेटिव न्यूज काफ़ी होगी इस मार्केट को क्रैश आने में। तो दोस्तों अपन को इन सारे के सारे चीज़ों पे, सारे फैक्टर्स पे ध्यान रखना पड़ेगा, तभी एक सेफ इन्वेस्टर बन पाएंगे। उसके बाद में जो अपना जो अगला टॉपिक है वो है vodafone idea का स्टॉक। vodafone idea के स्टॉक के बारे में बात करें तो इसके अंदर आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर हियरिंग चली और हियरिंग का कंप्लीट व्यू आपको बताऊंगा क्या क्या कोर्ट के अंदर हुआ। उससे पहले देख लेते हैं आज जो स्टॉक है उसने वन परसेंट का लो बनाया है, वन परसेंट डाउन गया है स्टॉक एंड तक का देखें तो, और इसके अंदर अच्छी खासी ट्रेडिंग भी देखने को मिली। कल की ट्रेडिंग से डबल ट्रेडिंग आज देखने को मिली। लगभग जो इसकी जो हाई, हाईएस्ट ट्रेडिंग रहती है वही आज उसी फिगर के लगभग आज देखने को मिली। टोटल कर दें तो जो हंड्रेड करोड़ के जो शेयर है उसके अंदर ट्रेडिंग देखने को मिली और जो होती है वन थाउजेंड करोड़ के अराउंड टोटल जो बैठती है इसके अंदर वन थाउजेंड करोड़ की यहाँ पे ट्रेडिंग देखने को मिली, जो कि एक अच्छी खासी ट्रेडिंग और ह्यूज ट्रेडिंग मैं बोलूँगा आज के दिन में। और उसके बाद में मैं और आज होनी भी थी क्योंकि जो एजीआर इश्यू था उसकी वजह से ये सारी चीज़ें हुई। और मैंने आपको कल एक चीज़ बोली थी, परसों ही इवन मैं आपको बता दी थी कि ये दो दिन में आपको अच्छे खासे डिप देखने को मिल सकते हैं, आप डिप के अंदर कभी भी सेल ना करें। और आज वही हुआ, बहुत सारे लोगों ने आइडिया के अंदर जब केसेस चल रहे थे, सुनवाई चल रही थी, तो एक खतरनाक वाला डिप आया, तो डिप के अंदर आपने बहुत सारे लोगों ने सेल कर दिया और सर बोल रहे हैं कि अभी वे वापस ऊपर आ गया। तो आपको मैंने साफ बोला था ये ऑपरेटर जब ए, कुछ भी ऐसी इवेंट वाली चीज़ें होती है तो वहाँ पे डराने के लिए ऐसी चीज़ें करता है, तो आपको वो डिप वाली चीज़ में अभी इसको सेल नहीं करना था। अगर आपको सेल करना ही था तो इसका अपर भी लेवल इसने छुआ था, उस टाइम पे भी सेल कर सकते थे, और उसके बाद में अभी जो लेवल है उस पर भी सेल कर सकते थे, तो कम से कम आप नुकसान से तो बच जाते। अब दोस्तों बात करते हैं आज कोर्ट के अंदर हुआ क्या। कोर्ट के अंदर दोस्तों बात करें तो vodafone idea है, उसने साफ-साफ बोल दिया कि हम अभी सारा का सारा अमाउंट 20 साल के अंदर जमा करा देंगे और उसी बात पे हम टिके हुए हैं। तो उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि उसके ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट है उसने ये बोला कि इसकी क्या गारंटी है कि 20 साल के अंदर आपकी जो है vodafone idea है वो दिवालिया नहीं हो जाएगी। हो सकता है आगे वो दिवालिया हो जाए तो जो अमाउंट है वो हम कहाँ से लेंगे, वो अमाउंट हमारे पास कहाँ से आएगा। तो और ऐसी ने ये भी बोला कि अभी जो गवर्नमेंट है उसको पेंडेमिक के अंदर पैसे की भी ज़रूरत है, अर्जेंट पैसे की ज़रूरत है, तो उसके ऊपर आप, आप अपना अभी जो अमाउंट है वो जमा करा देते तो गवर्नमेंट के लिए ज़्यादा अच्छा होता, क्योंकि जो गवर्नमेंट है उसको अभी पेंडेमिक के अंदर अभी भी अभी पैसे की अच्छी खासी ज़रूरत है। तो उसके ऊपर vodafone idea ने अपना विक्टिम कार्ड खेला और उस विक्टिम कार्ड खेलने का रीज़न दोस्तों ये है कि vodafone idea इस विक्टिम कार्ड, जो विक्टिम कार्ड है इससे अपना फ़ायदा उठाना चाहती है और ऑब्वियस सी बात है वो इस फ़ायदे में सक्सेसफुल भी हो रही है। आप धीरे धीरे देखोगे तो, क्योंकि जो अभी जो ये चीज़ है ये सुप्रीम कोर्ट धीरे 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 सरकार पे डालता हुआ दिख रहा है। सरकार पे कैसे डालता हुआ दिख रहा है? जो सरकारी एजेंसी है जो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम, तो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम के धीरे धीरे हैंडओवर करता हुआ दिख रहा है। और डिपार्टमेंट ऑफ जो सरकार है वो तो यही चाहती है ना कि जो कंपनीज हैं, कंपनी अभी बंद नहीं हो, क्योंकि आपने देखा होगा कि जो सरकार की तरफ से भी आज यही बोला गया कि इनके पास एक साथ नहीं है पैसा, आप इनको टाइम दिया जाए। ये साफ चीज़ उन्होंने बोली थी, ये आपने आज सुनी होगी। और उसी को उसी को आप सुप्रीम कोर्ट अपने ऊपर ना लेते हुए सुप्रीम कोर्ट तलक रुख तो दिखाया है। ऑब्वियस सी बात है, सुप्रीम कोर्ट अपना जो रुख है उस वो दिखाता रहता है। कल भी देखा मॉरेटोरियम पीरियड पे भी दिखाता रहा, लेकिन उसके बाद में गवर्नमेंट की बात मानता है। अब यहाँ पे आइडिया ने क्या बोला, आइडिया ने ये बोला कि आप हमें 15 जो डेज हैं, 2-3 वीक का हमें टाइम दीजिए अगले, उसके बाद में हम और ज़्यादा डायरेक्टर्स से डिस्कस करके और ज़्यादा आपको एफिडेविट में सिक्योरिटीज़ जो हैं उसके ऊपर और कंप्लीट में डिटेल में आपको चीज़ें बताएंगे। तो इस पे भी आप दोस्तों पॉजिटिवली ये चीज़ देखो, वरना तो आइडिया का स्टॉक आज आपको कहीं मिलता ही नहीं। अगर ये नेगेटिव थोड़ी सी भी न्यूज़ होती तो वन परसेंट ही थोड़ी गिरता। यहाँ पे क्या बोला सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने इसको बोला कि ठीक है आप सारी टेलीकॉम कंपनीज एक साथ आओ, एक डेट फिक्स करो, जुलाई के थर्ड वीक के अंदर हम अगले जो हियरिंग है वो करेंगे। तो उस तब तक आप सारी की सारी जो गारंटीज हैं आप जो दे सकते हो हमें, और जो आपके पास फुल प्रूफ प्लान जो है कैसे आप चुकाओगे अगले 20 साल में, वो आप लेके आओ। ये सारी चीज़ें आज आप पढ़ सकते हो, ये अपेक्स कोर्ट ने बोली है। तो इस अपेक्स कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने जो चीज़ें बोली है तो वो थोड़ी मिक्स सी लगती है कि vodafone idea के लिए अच्छी न्यूज़, एक तो अच्छी न्यूज़ है कि इसको टाइम दे दिया एक्स्ट्रा। तो इसके अंदर जैसे कि इंडस जो इंडस टावर वाली डील है अगर वो हो जाती है तो कुछ अमाउंट और कुछ अमाउंट जो वोडाफोन जो इनकी पेरेंट कंपनी है जो लंदन ब्रिटेन के अंदर जिसका हेडक्वार्टर है, उसने भी बोला है कि कुछ अमाउंट हम हेल्प कर देंगे। अगर ये दोनों अमाउंट मिलके हो जाते हैं तो लगभग एट थाउजेंड करोड़ का इनकी पेरेंट कंपनी ने बोला था और लगभग फोर्टी टू थाउजेंड करोड़ का यहाँ से, तो लगभग लगभग ट्वेल्व थाउजेंड टू हंड्रेड करोड़ का यहाँ पे इनको जो ये है मनी रेज कर सकते हैं। और प्लस प्लस इसके अंदर दोस्तों आप बात करोगे तो लगभग ये बता रहे हैं कि छः से सात हज़ार करोड़ के अराउंड इनका जो जीएसटी है, जो टैक्स है, वो एक्स्ट्रा दिया हुआ है गवर्नमेंट को। तो लगभग एटीन थाउजेंड करोड़ का अमाउंट यहाँ पे बनता है। अगर ये सारा का सारा अराउंड ये हो जाता है तो अगली जब हियरिंग होगी तो ये अगर चीज़ दिखा पाती है आइडिया आइडिया वोडाफोन अगर ये चीज़ दिखा पाती है तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव मूव होगा आगे आने वाले टाइम में vodafone idea के लिए। और मे बी सुप्रीम कोर्ट जो इनका आने वाले 20 ईयर का प्लान है उसके लिए मान जाए, क्योंकि आइडिया दोस्तों इतनी बड़ी कंपनी है, इतना ऐसे नहीं होता है कि एक सेकंड में सुप्रीम कोर्ट ने ऐसे बोल दिया कि इसको बैंक्रप्सी एक्ट में ले आओ और एक मिनट में इसको ख़त्म कर दो। ऐसा कभी भी इतनी बड़ी कंपनी के साथ नहीं हो सकता है। लेकिन जो ट्रेड की बात करूं, आगे आने वाले तीन चार दिन के अंदर ट्रेड की बात करूं तो आगे आने वाली जो डील है वो डील है इंडस टावर वाली डील, वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम 24 की डेट से पहले पहले होने के पूरे पूरे चांस हैं। अगर वो हियरिंग होती है तो उससे आपको अच्छा खासा इसके अंदर जो मोमेंटम है वो देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने इसको ट्वेल्व रुपीज़ में, थर्टीन रुपीज़ में ले रखा है। तो अभी क्यों जल्दबाजी कर रहे हो, जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है अभी, जब तक कि मार्केट थोड़ा स्टेबल ना हो जाए, जब तक कि ये सारी न्यूज़ कंफर्म ना हो जाए, तब तक आपको जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है। और जो प्रॉफिट में है वो थोड़ा बहुत प्रॉफिट ले भी सकते हो, क्योंकि दोनों चीज़ें होती है। जिसने थ्री रुपीज़ फोर रुपीज़ में ले रहा है, ले रखा है तो वो थोड़ा बहुत प्रॉफिट लेके चल सकता है, थोड़ा बहुत प्रॉफिट गेन कर सकता है। ये दोनों मिक्स सा ये है। और उसके बाद में दोस्तों लास्ट में मैं बात करूं तो जो इंडो और चाइना के अंदर कल भी बताया था, जो टेंशन्स हो रही हैं वो वो रुकने का नाम नहीं ले रही हैं, वो टेंशन्स बढ़ती जा रही हैं। आप डे बाय डे देखोगे तो वो टेंशन्स हैं, वो कल मैंने बताया था, आज उससे भी लेवल पार कर गई है। और यहाँ पे गवर्नमेंट ने भी अपना रिप्लाई है वो दे दिया है कि आगे आने वाले टाइम में इसके ऊपर गवर्नमेंट है वो स्ट्रिक्ट एक्शन ले सकती है। और जो रिप्लाई पूरे देश के अंदर आप देखोगे बिहार, यूपी और सारे के सारे जो स्टेट हैं उनके अंदर बहुत ज़्यादा इसके ऊपर आज बहुत ज़्यादा प्रदर्शन भी हो रहे हैं, पार्टीज कर रही है। तो ये माहौल तो एक तरह से है ही, लोगों का सेंटिमेंटल माहौल तो बिगड़ ही रहा है, जिसकी वजह से हो सकता है कि आगे ऐसी सिचुएशन हो जाए। तो आपको उसको भी उसको भी ध्यान में रखना है अगर शेयर मार्केट के अंदर आप आगे फ्यूचर के ट्रेड देख रहे हो तो। तो दोस्तों ये कंप्लीट एनालिसिस था इसके ऊपर, और आपको एनालिसिस कैसा लगा प्लीज़ नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे ही मार्केट के कंप्लीट एनालिसिस डेली मिलते रहें। थैंक यू दोस्तों।